नमस्कार हिमाचल बुलिटिन में आपका स्वागत है पेशें आज के समाचार मुख्यमंत्री श्री जराम ठाकु ने आज नई दिली में भारत के राश्टर पती श्री रामनाथ कोविन से भेंट की मुख्यमंत्री ने राश्टर पती को प्रदेश के राजजयत्व की स्वाण जयनती के उपलक्ष में विधानसभा के विशेश सत्र को संबोधित करने के लिए हिमाचल प्रदेश आने का औपचारिक निमंत्रन दिया उन्होंने राश्टर रुपती को जानकारी दी कि इस वर्ष 25 जनवरी को हिमाचल प्रदेश के पूर्ण राज्यत्व के 50 वर्ष पूर्ण हुए हैं और स्वर्ण जयन्ती के आउसर पर राज्य में वर्ष भर विभिन कारिक्रम आयोचेत किये जाएंगे आज नई दिली में मुख्यमंत्री श्री जाराम ठाको ने केंद्रिया वित मंत्रि श्रीमती निर्मलासी तरमण से भी भेंट की मुख्य मंत्री ने केंद्रिया वित मंत्री से 100 मिलियन डॉलर के एशियाई विकास बैंक के प्रथम चरण की परियोशना को पुनहा आरंभ करने का आग रह किया इस परियोशना का उदेश राज में विश्वस्तर की अधोसन रचना का निर्मान कर परियाटन गतिविधियों को बढ़ावा देना है केंद्रिया मंत्री ने एशियाई विकास बैंक परियोशना को पुनहा आरंभ करने पर वेचार करने का आश्वासन दिया और शीघ्र इसे जंबंधित प्रस्ताव फेशने को कहा केंद्रिय वित मंत्री ने मुख्यमंत्री को व्यकास में गती के लिए शीघ्रुनिधी तथा स्वीकृती प्राप्त करने के लिए राष्ट्री अधुसन रचना पाइपलाइन का उप्योग करने को कहा उन्होंने मुख्यमंत्री को कोविटी का करण की प्रथम खुराग के सफलता पूर्वा क्रियाइन वेन के लिए बधाई भी दी मुख्यमंत्री श्री जाराम ठाको ने आज नई दिली में केंद्रिय नागरिक ओडेयन मंत्री श्री जोतीरादित्य एम सिंधिया से भिंट की मुख्यमंत्री ने केंद्रिया मंत्री से मंडी जले में ग्रीन फिल्ड हवाई अड्रे के निर्मान तथा शिमला भुंतर और कांग्रा में हवाई अटों के विस्तारी करण से सम्बंथ स्वीकृतियां शीक्र प्रदान करने का अग रह किया उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश एक लोकप्री परियटन गंतव्य है और हवाई अटों के निर्मान और विस्तारी करण से परियटकों के आगमन में वृधी होगी जिससे परियटन को बढ़ावा मिलेका वो रोजगार स्रिजन की संभावनाएं भी बढ़ेगी उन्होंने उडान योशना के तहट किराया घटाने के लिए केंद्रिय मंत्री तथा केंद्र सरकार का अभार व्यक्ति किया और कहा कि उडानों को सस्ता करना सारवजनिक हित में एक बड़ी पहल है केंदरी और मंत्री ने वभाक के अथिकारियों को मामले में तेज़ी लाने के निर्देश दिया और इसकी प्रगती के बारे में अवधत करवाने को कहा उन्हें राजे को हर संभाव सहायता प्रदान करने का आश्वासन भी दिया मुख्यमंत्री श्री जैराम ठाकूर, विधानसपा अध्यक्ष श्री विपिन सिंग परमार और भाजपा राजय प्रभारी, श्री अविनाश रायखना ने आज दिली स्थित हिमाच्वल सदन में राजय पाल श्री राजेंद्र विशुनात आरलेकर से शिष्टाचार इनके अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमन की जांच के लिए आज 1034 लोगों के सेंपल लिये गए, जिन मेंसे 207 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई हैं, जबकि 814 लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है, अभी तक 32,871,873 लोगों की जांच की जा चुकी है, जिन मेंसे 30,55,677 सेंपल की जांच नेगेटिव पाई गई हैं, प्रदेश में को 2,15,090 लोगों में कोरोना वाइरिस के संक्रमन की पुष्टी हुई हैं, जिन मेंसे 2,09,873 लोग इस बिमारी से ठीक हो चुके हैं, और 1,592 व्यक्ति उप्चारा धीन हैं, हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करे यूट्यूब चैनल DPR हिमाचल, फॉलो करे ट्वीटर एट DPRHP, लाइक करे फेस्बुक पेज, इंफरमेशन और पुब्लिक रेलेशन्स देपार्मेंट हिमाचल प्रुदेश, वेजिट करे वेबसाइट www.himachalpr. इस अंक में इतना ही, कल फिर होगे मुलाकाश, दीजे इजाज़त, नमस्कार.